साथियों, आज की वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे all wells that ends well. अगर हम all's well that ends well की बात करते हैं तो इसको william shakespeare ने 1603 से लेकर के 1605 के बीच में लिखा, ऐसा माना जाता है। अच्छा, william shakespeare का ये बहुत ही खूबसूरत कॉमेडी है। कॉमेडी होने के साथ साथ में इसको प्रॉब्लम प्ले के कैटेगरी में भी रखा जाता है। चलो हम लोग इसके सोर्स की भी बात कर लेते हैं कि इसका सोर्स क्या है। अगर हम सोर्स, अगर आपके एग्जाम में पूछा जाए TGT या PGT या किसी अन्य कॉम्पिटेटिव एग्जाम में कि all's well that ends well का सोर्स क्या है, तो आप सोर्स इसका बताओगे विलियम पेंटर्स का एक दी पैलेस ऑफ प्लेजर है, जिसको विलियम पेंटर ने कब लिखा है, 1566 के आसपास इस प्ले को लिखा था, उसी को सोर्स बनाया william shakespeare ने। किसको? All's well that ends well को। ठीक है, इसकी सेटिंग देखो कहाँ कहाँ दिखाई जाती है। जब आप इस प्ले को पढ़ोगे, सोचोगे, जानोगे, तब आपको खुद ही पता लग जाएगा कि इस प्ले का आखिर सेटिंग क्या है। अगर हम सेटिंग की बात करते हैं तो रोजलिन इसकी सेटिंग दिखाई जाती है, पेरिस में, फ्लोरेंस में और मार्सिलस में इसकी सेटिंग दिखाई जाती है। जॉनर की बात करते हैं तो मैं पहले भी बता चुका हूँ, इनकी बहुत ही खूबसूरत कॉमेडी है, बहुत अच्छी से जब आप इस कहानी को अभी सुनोगे, ठीक है, तो बहुत मज़ा आने वाला है इस वीडियो के लास्ट तक। और इसके बाद इसको william shakespeare ने प्रॉब्लम प्ले की कैटेगरी में भी रखा है। इसके अलावा आप चाहो तो नोट डाउन कर लो, william shakespeare की दो प्लेज को और प्रॉब्लम प्ले के कैटेगरी में रखा जाता है। एक का नाम था मेजर फॉर मेजर, कहीं पर भी आप इसको नोट डाउन भी कर सकते हो, मेजर फॉर मेजर, और दूसरा ट्रायलस एंड क्रेसिडा। ठीक है, ये दो प्ले इसी कैटेगरी में रखे जाते हैं प्रॉब्लम प्ले। तो टोटल तीन प्ले ध्यान बनाए रखना जो william shakespeare के प्रॉब्लम प्ले की कैटेगरी में रखे जाते हैं। मैंने क्या बताया, Measure for Measure, Troilus and Cressida, all wells that ends well. ठीक है, ये तीन प्ले इनके प्रॉब्लम प्ले हैं। अगर हम all's well that ends well की बात करते हैं तो इसको प्रिंटेड या पब्लिश करवाया गया था इनके फर्स्ट फोलियो 1623 यानी कि 1623 में। इतना चीज़ आपको क्लियर हो गई है। ठीक है, तो ये आप कहीं पर भी इस इंफॉर्मेशन को पूरा का नोट डाउन कर लीजिएगा कि भैया इसका सोर्स क्या है, ठीक है, सेटिंग इसकी कहाँ दिखाई जाती है, जॉनर क्या है और इसको कब पब्लिश करवाया गया। अब मेरे दोस्तों एक बार कैरेक्टर्स को देख लो कि आखिर यार कैरेक्टर्स कौन-कौन से हैं हमारे। अगर हम किंग ऑफ फ्रांस की बात करते हैं, ये जो किंग ऑफ फ्रांस है ना, ये जैसे ही आप प्ले को पढ़ना शुरू करोगे तो प्ले के शुरुआत में ही बहुत ज़्यादा बीमार दिखाए जाते हैं और इनका इलाज जो है वो एक डॉक्टर्स के द्वारा किया जा रहा होता है, लेकिन उस डॉक्टर की अभी-अभी हाल में ही मृत्यु हो गई और उस डॉक्टर की एक बेटी थी जिसका नाम हेलेना था और यही हेलेना अपने पिता की दवाइयों में से एक दवा का उपयोग करके क्या करती है, फ्रांस यानी कि जो किंग ऑफ फ्रांस होते हैं उनको बिल्कुल ठीक कर देती है। यानी कि चमत्कारिक दवाइयों का प्रयोग करके अब उसकी इतनी गंभीर जो बहुत बहुत बड़े बड़े वहाँ पे वैद्य उनको ठीक करने के लिए आए, लेकिन कोई भी ठीक नहीं कर पाया, बट इनकी चमत्कारिक दवाइयों से वो क्या होती है, किंग ऑफ फ्रांस जो होते हैं वो बिल्कुल ठीक हो जाते हैं। इससे वो बहुत ज़्यादा हैप्पी भी होते हैं। फिलहाल हम लोग स्टोरी में पूरी चर्चा करेंगे, लेकिन अब हम चर्चा करते हैं एक सेकेंड कैरेक्टर की जिसका नाम है ड्यूक ऑफ फ्लोरेंस। अगर हम ड्यूक ऑफ फ्लोरेंस की बात करते हैं, ये क्या होते हैं, फ्लोरेंस के शासक होते हैं और कई फ्रांसीसी लॉर्ड, जैसे अगर हम बार्टरम की बात कर लें, पैरोल्स की बात कर लें, ड्यूमेन की बात कर लें, ये बहुत सारे लॉर्ड्स होते हैं जो कि वॉलेंटियर अपनी स्वेच्छा से ही उसके लिए लड़ते हैं, यानी कि उसके लिए उसकी तरफ से युद्ध में भाग लेते हैं। तो ये कहानी होती है ड्यूक ऑफ फ्लोरेंस की। बाकी हम लोग अंदर डिस्कस करेंगे करेंगे, अभी तुम्हें छोटा-छोटा ओवरव्यू खाली हम देते चल रहे हैं कि आखिर ये चीज़ें क्या हैं। अब हम बार्टरम की बात करते हैं, या ये, आ, बार्टरम कौन है, तो बार्टरम देखो कौन है, ये एक एंटागोनिस्ट दिखाया जाता है प्ले का। कौन दिखाया जाता है, एंटागोनिस्ट दिखाया जाता है। और ये जो काउंटेस ऑफ रोजलिन होती हैं उनका बेटा दिखाया जाता है, ठीक है, the count of Rosaline since, और ये बाद में काउंट बन जाता है रोजालिन का ही। देखो तीन चार क्वेश्चन यहाँ से बन जाएंगे। कब काउंट बनता है, जब इसके पिता की मृत्यु हो जाती है, यानी कि अपनी आ, पिता की मृत्यु के बाद ये क्या बन जाता है, काउंट बन जाता है रोजालिन का, ठीक है। और आपसे पूछा जाए ये प्ले में क्या है, तो ये एक एंटागोनिस्ट का रोल प्ले करता है। और इसकी माताजी का क्या नाम है, तो ये काउंटेस ऑफ रोजालिन दिखाई जाती हैं इनकी माताजी, ठीक है। अब काउंटेस ऑफ रोजालिन कौन है, तो ये वाटरम की कौन है, माता है। और एक चीज़ मैं बता दूं कि काउंटेस ऑफ रोजालिन की देखभाल करने वाली कौन है, हेलेना है। हेलेना जो है वो देखभाल करती हैं किसकी, काउंटेस ऑफ रोजालिन की। तो आप कह सकते हो कि हेलेनाज गार्जियन, और हेलेना की वो गार्जियन है, बार्टरम की माँ है। अच्छा, जब हेलेना काउंटेस ऑफ रोजालिन की देखभाल करती हैं तो रोजालिन जो काउंटेस ऑफ रोजालिन है वो भी हेलेना का एकदम अपने संरक्षक की तरह, एकदम अपनी बेटी की तरह उसका भी ख्याल रखती हैं, ठीक है। इनके बीच की जो बॉन्डिंग है, जो केमिस्ट्री है, वो बहुत अच्छी है। अगला हम बात करते हैं किसके, हेलेना की बात कर लेते हैं। यार हेलेना कौन है, बहुत अच्छी लड़की है इस प्ले में, प्ले की हीरोइन दिखाई जाती है, ठीक है। इसे हम प्रोटागोनिस्ट कह सकते हैं, ठीक है, ऑफ the play. और ये क्या है, ऑर्फन डॉटर है ऑफ अ ग्रेट डॉक्टर। इसके पिता एक बहुत बड़े डॉक्टर होते हैं, वैद्य होते हैं, लेकिन उनकी मृत्यु हो जाती है, इसके बाद ये अनाथ हो जाती है हेलेना। इतनी चीज़ें हमको समझ आ रही हैं। और साथ ही साथ एक चीज़ और ध्यान बनाए रखना, ये जो हेलेना है ना वो बार्टरम से प्यार करता है, करती है, ठीक है। कौन, हेलेना। लेकिन बार्टरम हेलेना से प्यार नहीं करता है, ये भी समझते रहिएगा, सिर्फ यही प्यार करती है। लास्ट में कहानी बहुत ही ज़्यादा मिस्टीरियस होती है, बहुत ही मज़ा आता है कि किस तरीके से हैप्पी एंडिंग होती है। तो वीडियो के लास्ट तक बने रहिएगा, मज़ा आने वाला है।
ठीक है। और दूसरा अगर हम बात करते हैं नेक्स्ट कैरेक्टर की तो वो लेफू है। कौन दिखाया जाता है? लेफू दिखाया जाता है। ये कौन होता है? एन ओल्ड फ्रेंच नोबेलमैन दिखाया जाता है। और ये साथ ही साथ में काउंटेस और जो किंग होता है उनका बहुत अच्छा दोस्त होता है, यानी कि क्लोज फ्रेंड दिखाया जाता है। कौन? लेफू। तो समझ में आ गया, एक पुराना फ्रांसीसी रईस नोबेलमैन है जो राजा को सलाह देता है और काउंटेस के साथ, जो काउंटेस है उसके साथ बहुत ज़्यादा क्लोज फ्रेंड भी है। सलाहकार किसका है? राजा का है। तो आप चाहे सलाहकार कह लो, चाहे ये कह लो कि close friend to countess and king, जैसे भी। पैरोल की बात करते हैं, ये पैरोल्स कौन है? देखो भैया, पैरोल्स जो है ना वो कंपेनियन यानी कि एक साथी दिखाया जाता है। किसका? बार्टरम का। बार्टरम जो होता है उसका साथी होता है। He is a coward, लेकिन बहुत कायर व्यक्ति है, एक कायर बहुत दिखाया जाता है। An old widower of Florence, Florence में जब ये जाते हैं तो वहाँ पर एक ओल्ड विडोअर होती है, ठीक है, जिससे हम ये भी कह सकते हैं कि ये डायना की माँ होती हैं। डायना भी एक सुंदर लड़की होती है जिसको बर्ट्रम जो होता है वो सीड्यूस करना चाहता है। और अगर हम इसकी बात करें कि जो ओल्ड विडो है फ्लोरेंस की, ठीक है, उसका जो सरनेम है वो सरनेम क्या है? कैपुलेट लगाती हैं। वो क्या लगाती हैं अपने नाम के आगे? कैपुलेट, ठीक है, ध्यान बनाए रखना, कैपुलेट नहीं, वो जूलिया <coughs> वो अलग चीज़ है, एक कैप कैपुलेट है, ठीक है, कैपुलेट। तो हम अगर ऐसे बोलें इसको डायना कैपुलेट, ठीक, जैसे इसकी बेटी का नाम क्या होता है, विडोअर की बेटी का नाम डायना, तो जब इसके सरनेम जो है कैपुलेट है तो डायना का भी सरनेम क्या होगा? कैपुलेट होगा, ध्यान बनाए रखना। देखो यहाँ पे हमने मेंशन भी कर रखा है डायना कैपुलेट। अब प्रीटी डॉटर दिखाई जाती है, बहुत सुंदर खूबसूरत पुत्री होती है, जो कि फ्लोरेंस की जो विडो होती हैं उनकी पुत्री दिखाई जाती है। और इसी डायना को, ठीक है, कौन जो बर्ट्रम होता है वो उसे सीड्यूस करना चाहता है। लवाचे की बात करते हैं, ये लवाचे कौन है भाई? तो ये भी एक क्लाउन दिखाया जाता है in the in her household, उसके घर का एक क्लाउन दिखाया जाता है, ध्यान बनाए रखना। कौन? लवाचे, काउंटेस के आ, का एक पुराना नौकर है, ये कह सकते हो, ठीक है। और मैरियाना जो है ना वो पड़ोसी दिखाई जाती है और दोस्त भी होती है ऑफ the window, जो विडो होती है, यानी कि हम ये कह सकते हैं कि जो डायना होती है, डायना की माँ जो होती है उनकी दोस्त और उन्हीं की पड़ोसिन दिखाई जाती है मैरियाना, या आप ये कह सकते हो फ्लोरेंस की एक महिला मैरियाना। ये भी कहाँ रहती है? फ्लोरेंस में रहती है, इसीलिए इसकी सेटिंग फ्लोरेंस में भी पहुँच जाती है। अब नेक्स्ट अगर हम चर्चा करते हैं, एक यहाँ पर आपको कौन दिखेगा? पेज दिखेगा। कुछ सोल्जर्स होते हैं, सर्वेंट होते हैं, जेंटलमैन और कोर्टियर्स होते हैं। ये तो तुम्हें william shakespeare के हर प्ले में देखने को मिलेंगे।
अब हम लोग फटाफट स्टोरी को देख लेंगे। स्टोरी में क्या होता है कि इस कहानी की शुरुआत रोजलिन नाम की जगह से होती है, जहाँ के काउंट की मृत्यु अभी-अभी हाल में ही हुई है। जब यहाँ के काउंट की मृत्यु अभी-अभी हाल में ही हो गई है तो उसका जो बेटा होता है जिसका नाम बर्ट्रम होता है को वहाँ का काउंट बनाया जाता है। लेकिन ये राजनीति में अभी कच्चा है, इसे बहुत ज़्यादा राजनीति नहीं आती, इसलिए वह किंग ऑफ फ्रांस के पास, ये जो व्यक्ति होता है वो किंग ऑफ फ्रांस के पास क्या करने जाता है, राजनीति को सीखने के लिए जाएगा और इनसे कहेगा कि मुझे पॉलिटिक्स सिखा दो। लेकिन विदाई के दौरान क्या होता है, जब ये वहाँ से निकल रहा होता है तो इनकी जो माँ होती हैं काउंटेस, वो बहुत ज़्यादा परेशान होती हैं, क्योंकि वह जानती हैं कि जो किंग ऑफ फ्रांस हैं वो बहुत ज़्यादा बीमार रहते हैं और बीमार रहने के कारण जो है यानी कि उनकी बीमारी का इलाज एक डॉक्टर के द्वारा किया जा सकता था, लेकिन उन डॉक्टर की भी हाल में ही क्या हो गई, मृत्यु हो गई। उस डॉक्टर की एक बेटी थी और उस बेटी का नाम था हेलेना। उस बेटी का क्या नाम था भाई, हेलेना नाम था, जिसकी देखरेख काउंटिस को करनी पड़ती थी। ये जो काउंटिस ऑफ रोजालिन थी, हेलेना की देखरेख की जिम्मेवारी कौन, किसकी थी, काउंटिस ऑफ रोजालिन की थी। इसीलिए हम ये कह सक-, सक-, कह सकते हैं कि हेलेनाज गार्जियन, हेलेना की संरक्षक जो हैं वो कौन है, काउंटिस ऑफ रोजालिन है। और जो काउंटेस ऑफ रोजालिन और बार्टरम, ये दोनों क्या है, माँ बेटा है। लेकिन यहाँ पर जो हेलेना है वो इनके बेटे जिसका नाम बर्टरम है, इससे क्या करती हैं, प्यार करती हैं। बट बर्टरम हेलेना को प्यार अभी नहीं करता है। इतनी चीज़ें हमें यहाँ पर समझ में आ गई। बाकी ये हीरोइन है और ये आ, ये हीरोइन है और ये हीरो रहेगा। हीरो क्या आ, ये नेगेटिव रोल करता है इस प्ले में, आपको पता लगेगा, ठीक है। तो हमने क्या बताया, हेलेना है जिसकी देख रेख कौन कर रही हैं, काउंटेस करती हैं। काउंटेस सोचती हैं कि वह अपने, ये क्या होता है, जब ये बर्टरम फ्रांस के लिए जा रहा होता है तभी ये रो रही होती है, इसको छोड़ने के लिए बहुत सारे लोग भी आते हैं बर्टरम को। तो काउंटेस ऑफ रोजालिन को ऐसा लगता है कि शायद इसलिए हेलेना रो रही हैं कि हो सकता है अभी-अभी इनके पिता की मृत्यु हुई हो, तो इनके पिता अपने पिता की यादों को याद करके इन्हें रोना आ रहा हो। लेकिन बर्टरम के चले जाने के बाद एक-एक करके सभी लोग जब वहाँ से जाने लगते हैं, चले जाते हैं, सभी के जाने के बाद हेलेना जो है काउंटेस को खुलासा करती हैं, बताती हैं कि वह इसलिए रो रही हैं क्योंकि वह आपके बेटे यानी कि बर्टरम को क्या करती हैं, प्यार करती हैं। तो इसका मतलब अब आपको यहाँ से क्लियर तरीके से पता हो गया कि हेलेना किसको प्यार करती हैं, बर्टरम को, और ये बर्टरम किसके बेटा हैं, काउंटेस ऑफ रोजालिन के बेटा हैं।
बर्ट्रम जो समाज में उससे इतना ऊपर है, लेकिन अगर हम इनके पोजीशन की बात करें तो हेलेना से कहीं ज़्यादा हाई स्टेटस से बिलोंग करता है। कौन? बर्ट्रम। और तभी वो कहती है कि जो बर्ट्रम है वो समाज में, सोसाइटी में इसका स्टेटस बहुत ऊपर है, उससे उसे यानी कि किसको, हेलेना को उससे शादी करने के लिए, किससे, बर्ट्रम से शादी करने की कोई उम्मीद नहीं है। लेकिन फिर भी प्यार तो प्यार है, प्यार तो किया ही जाएगा। तो ये बात किसको, इनकी माँ को पता ही लग जाती है। बट इनकी माँ जो काउंटेस ऑफ रोजलिन होती हैं वो हेलेना को पसंद करती हैं, क्योंकि हेलेना बहुत प्यारी लड़की है, इसकी आदत बहुत अच्छी है और साथ ही साथ ये बहुत ज़्यादा खूबसूरत और सुंदर है। तो काउंटेस ऑफ रोजलिन को कोई आपत्ति नहीं है, ठीक है। बट शादी तो किसको करना है भाई, काउंटेस ऑफ रोजलिन को थोड़ा ना करना है, शादी तो बर्ट्रम को करना है, तो बर्ट्रम तैयार होना चाहिए ना, वो तो अभी तैयार नहीं है। चलो देखते हैं कहानी में आगे क्या मोड़ आता है, क्या सस्पेंस निकलता है। कुछ समय बाद जो बर्ट्रम का एक दोस्त दिखाया जाता है जिसका नाम होता है भाई पैरोल। मैं पैरोल की आपको तस्वीर दिखाता हूँ, ये रही पैरोल की तस्वीर। यानी कि ये जो पैरोल्स होता है वो आकर के हेलेना से उसकी वर्जिनिटी के बारे में पूछता है। किसके? हेलेना से। कहता है कि आ, वर्जिनिटी से मतलब होता है कि इसकी प्योरिटी के बारे में बात करता है, पवित्रता की बात करता है, जिसे सुनने के बाद जो हेलेना होती है, हेलेना के अंदर जो है, अब ये जो हेलेना है इसके अंदर बर्ट्रम को पाने की चाहत और बढ़ जाती है। लेकिन बर्ट्रम तो अब फ्रांस चला गया है, ये तो भैया फ्रांस जा चुका है। और पेरिस में राजा के दरबार में राजा इटली के आ, जो इटली के दो शहर हैं, उन दो शहरों में जिनमें आ, जो है दिक्कत है, बीच में युद्ध हो रहा है, वो है फ्लोरेंस और सिएना। उन दोनों देशों के नाम ध्यान बनाए रखना भैया। मैंने क्या बताया, एक का नाम फ्लोरेंस बताया, दूसरे का नाम सिएना बताया। के बीच विवाद है, विवाद में हस्तक्षेप नहीं करने का फैसला करता है। अच्छा, दोनों के मध्य जो युद्ध चल रहा है दोनों शहरों के मध्य में, कौन से दो शहर भैया, फ्लोरेंस और सिएना, इसमें कौन हस्तक्षेप करने की बात नहीं करता है? तो जो पेरिस के राजा के दरबार में जो राजा होते हैं वो कहते हैं कि इन दोनों शहरों के बीच में मैं कोई हस्तक्षेप नहीं करूंगा, ऐसा फैसला करता हूं। और वो ये भी कहते हैं यदि कोई इस विवाद में भाग लेना भी चाहता है तो वह इटली में जाकर के इस विवाद में शामिल हो सकता है। इटली में जाकर के आप अच्छे से जो है पार्टिसिपेट करो, इसमें राजा को कोई आपत्ति नहीं है। यानी कि किसको, राजा को इसके बारे में किसी तरीके की कोई आपत्ति नहीं होगी। तभी किंग ऑफ फ्रांस वहाँ पर, जो किंग ऑफ फ्रांस होते हैं वहाँ पर बर्ट्रम को आता देखता है। यानी कि ये जो किंग ऑफ फ्रांस हैं वो देखते हैं कि बर्ट्रम उनके दरबार में आ रहा है।
और उसका बहुत अच्छे से स्वागत किया जाता है। किसका? बर्ट्रम का। किसके द्वारा? किंग ऑफ फ्रांस के द्वारा। राजा आगे कहते हैं कि तुम्हारे पिता की मृत्यु के बारे में सुनकर बहुत दुख हुआ, लेकिन मैं खुद भी अब ज़्यादा समय तक जीवित नहीं रह पाऊंगा क्योंकि मेरी भी उम्र हो चुकी चुकी है, यानी कि बहुत ज़्यादा उम्र हो गई है और उम्र होने के साथ साथ में कई बीमारियों का शिकार हो गया हूँ। मेरे शरीर में कई बीमारियों ने घर कर लिया है और मुझे पूरी तरीके से मैं होपलेस, होपलेस हो चुका हूँ क्योंकि मुझे अब कोई उम्मीद नहीं है कि मैं आगे जीवित रह पाऊँगा। ऐसी बातें कौन कर रहा है? ऐसी बात भाई किंग ऑफ फ्रांस कर रहे हैं। किससे बोल रहे हैं? कि बर्ट्रम से। दूसरी तरफ रोजालिन में काउंटेस को ये पता चलता है, दूसरी तरफ ये जो रोजालिन है, काउंटेस ऑफ रोजालिन है, इनको ये जानकारी होती है कि हेलेना उसके बेटे बर्ट्रम से प्यार करती है, क्योंकि हेलेना बता देती है कि मैं आपके बेटे बर्ट्रम से प्यार करती हूँ। और इस बात को सुनिश्चित करने के लिए काउंटेस हेलेना खुद ये बात पूछती है, तो हेलेना और हेलेना जो हैं वो काउंटेस को बता देती हैं कि हाँ मैं आपके बेटे से प्रेम करती हूँ। यहाँ पर जो होती हैं काउंटेस खुद पूछती हैं कि क्या तुम मेरे बेटे बर्ट्रम से प्यार करती हो? किससे पूछती हैं? हेलेना से। तो हेलेना स्पष्ट रूप से बता देती हैं कि हाँ मैं आपके बेटे बर्ट्रम से प्यार करती हूँ। इसमें काउंटेस को कोई आपत्ति नहीं होती, उन्हें तो और हैप्पीनेस मिलती है। अंदर ही अंदर दो दो लड्डू फूट रहे होते हैं काउंटेस ऑफ रोजालिन के, क्योंकि इतनी प्यारी अच्छी खूबसूरत सुंदर कन्या जो मिलने वाली है उनके बेटे को बर्ट्रम को। तो भाई हेलेना ने पेरिस जाने, अब हेलेना क्या करती है कि जब इसको ग्रीन चिट यहाँ से मिल जाती है तो हेलेना अब पेरिस जाने की योजना बनाती है। तो हेलेना ने पेरिस जाने की योजना बनाई है। काउंटेस हेलेना से पेरिस जाने की उसकी योजना के बारे में पूछती है। हेलेना का कहना है कि उसके पास कुछ जड़ी बूटी और कुछ दवाई हैं जो उसके पिता ने डेथ के बाद छोड़ी हैं, यानी कि उसके पिता की मृत्यु हो जाने के बाद हमारे पिताजी कुछ जड़ी बूटी और कुछ दवाइयाँ छोड़ करके चले गए, वो दवाइयाँ मेरे पास हैं और आप कहती हो कि जो किंग ऑफ फ्रांस हैं वो बहुत ज़्यादा बीमार हैं, तो मुझे पूरी उम्मीद है कि मैं इन जड़ी बूटियों का प्रयोग करके किंग ऑफ फ्रांस को ठीक कर दूंगी। हेलेना सोचती है कि वह राजा की मदद कर सकती है और उसे ठीक करने के लिए पेरिस जाना चाहती है। हालांकि हेलेना स्वीकार करती है कि पेरिस जाने का उसका असली जो मकसद है वो बर्ट्रम को देखना है। ये भी वो स्वीकार कर लेती है कि जब मैं राजा की जो है इलाज करूंगा तो साथ ही साथ मेरी मुलाकात जो है वो किससे हो जाएगी, बर्ट्रम से हो जाएगी, क्योंकि अब इनका मन बिल्कुल भी यहाँ पर रोजालिन में नहीं लग रहा है। ठीक है, तो इसलिए अब वो पेरिस जाएंगे क्योंकि आ, इस समय जो <clears throat> Bertram है वो कहाँ है, पेरिस में है।
तो इस बात को स्वीकार करने में उसे कोई हेजिटेशन भी नहीं होता। हेलेना स्पष्ट कह देती है कि हाँ मैं उससे वहाँ पर मिल भी लूँगी, मेरी मुलाकात भी हो जाएगी, मैं उससे देख भी लूँगी। इतना क्लियर हो गया। तो काउंटेस का कहना है कि राजा शायद हेलेना को उसे ठीक करने की कोशिश भी नहीं करने देंगे। तो जो काउंटेस होती हैं, ये जो काउंटेस ऑफ रोजालिन होती हैं, ये हेलेना से कहती हैं कि बिटिया तुम जा तो रही हो, लेकिन मुझे नहीं लगता कि जो फ्रांस के राजा हैं वो तुम्हें अपने दरबार में एंट्री भी करने देंगे। मुझे नहीं लगता कि वो तुम्हें अपने दरबार में घुसने भी देंगे, घुसने भी नहीं देंगे, क्योंकि वह केवल, और वो क्या समझेंगे, वो तुम्हें सिर्फ ये समझेंगे कि तुम जो हो ना वो एक गरीब, अनपढ़ और कुंवारी लड़की हो। और राजा ने तो, राजा के यहाँ दरबार में तो बड़े-बड़े डॉक्टर्स, बहुत बड़े-बड़े वैद्य, जिन्होंने बहुत सारा इलाज भी किया। तो जब राजा ने, राजा को बड़े-बड़े डॉक्टर्स से अपना इलाज करा करके कोई फ़ायदा नहीं हुआ, तो तुम्हें वो किस तरीके से अनुमति दे देंगे। फिर भी काउंटेस उसे पेरिस जाने की अनुमति दे देती हैं। फिर भी काउंटेस साहब जो रोजालिन होती हैं, यानी कि बर्ट्रम की माँ, वो कहती हैं कि ठीक है हेलेना, अगर आपका मन है पेरिस जाने का तो आप शौक से जाओ, खुशी से जाओ। राजा के दरबार से कुछ लोगों को इटली भेजा जा रहा है। अब देखो इसकी पूरी की पूरी जो है सेटिंग कहाँ पहुँच जाती है, इटली में। तो कहाँ कहाँ रोजालिन हो गया, फ्लोरेंस हो गया, फ्लोरेंस की कहानी हो गई, इसके बाद में भाई पेरिस की कहानी हो गई। अब पेरिस से कहाँ पहुँच गई कहानी इसकी, इटली में पहुँच गई। तो सेटिंग में कुछ नहीं, अगर आप कहानी को ध्यान बनाए रखोगे तो सेटिंग क्वेश्चन भी ज़्यादातर आपके शुरुआत से ही पूछे जाते हैं, कहीं बहुत ज़्यादा बना, बहुत ज़्यादा डिटेल से नहीं होते हैं। या तो आपसे सोर्स पूछेंगे, जॉनर पूछ लेंगे, ठीक है, रिटर्न डेट कभी-कभी पूछ लेते हैं, नहीं तो सेटिंग और पब्लिशिंग डेट पूछ लेते हैं, ठीक है, और साथ ही साथ कैरेक्टर और कभी-कभी इंपॉर्टेंट लाइन। तो बस इतनी चीज़ें आपको ध्यान बनाए रखना है, बाकी बहुत ज़्यादा कुछ भी ध्यान नहीं, बहुत ज़्यादा डिटेलिंग नहीं रहता कहीं पर भी, ठीक है। तो इतनी बात क्लियर हो गई भाई। चलो, यानी कि इसका मतलब ये जो काउंटेस ऑफ रोजालिन है उन्होंने हेलेना को पेरिस जाने की अनुमति दे दी है। अब ये पेरिस पहुंच जाती हैं। जब ये पेरिस पहुंचती हैं तब देखो राजा के दरबार में क्या देखती हैं कि कुछ लोगों को इटली में भेजा जा रहा है ताकि वहाँ के विवाद को शांत किया जा सके, लेकिन राजा बर्ट्रम को वहाँ जाने की अनुमति नहीं देते। लेकिन जो राजा यानी कि किंग ऑफ फ्रांस होते हैं वो बर्ट्रम से कहते हैं कि तुमको जो है इटली नहीं भेजा जाएगा, आ, वो अनुमति ही वहाँ जाने के लिए नहीं देते, कहते हैं कि तुम अभी वहाँ जाने के लिए छोटे हो। तभी दरबार में एक दूत आता है जिसका नाम होता है लेफ्यू। क्या नाम होता है? लेफ्यू आता है और कहता है महाराज आपके महल के बाहर एक लड़की आई है।
देखो ध्यान बनाए रखना, लेफ्यू कौन है, ठीक है। तो लेफ्यू एक मैसेंजर है, एक दूत है जो कि दरबार में आता है और ये सूचना लाता है कि महाराज हमारे महल में बाहर एक लड़की आई है जो इस बात का दावा कर रही है कि वह आपकी बीमारी को जड़ से ख़त्म कर देगी। यदि आपकी अनुमति हो तो मैं उस लड़की को अंदर भेजना चाहूँगा, यानी कि अगर आप अनुमति दें हमको तो मैं उस लड़की को अंदर भेज दूँ। वो लड़की कौन है? हेलेना है भाई। राजा दूत को अनुमति दे देते हैं। किंग ऑफ फ्रांस कहते हैं कि ठीक है लेफू, जाओ और उस लड़की को अंदर लेकर के आओ। लड़की को अंदर लाया जाता है, कौन? हेलेना को। और राजा उस लड़की से कहते हैं कि मैंने बहुत बड़े-बड़े डॉक्टरों से इलाज करा लिया है, क्या तुम मेरी बीमारी को ख़त्म करने में सक्षम हो? तो लड़की उन जड़ी बूटियों के बारे में राजा को बताती है। पहले तो राजा उसे अपना इलाज करने की अनुमति नहीं देते, लेकिन जब ये जो हेलेना है ना, जब ये ये कहती है, हेलेना ये कहती है कि यदि मैं आपका इलाज नहीं कर पाई तो मुझे मृत्युदंड भी स्वीकार है, आप मुझे फांसी पर चढ़ा दीजिएगा, आप हमको मृत्युदंड दे दीजिएगा अगर मैं आपको ठीक ना कर पाऊँ। तो राजा को लगा यार इस लड़की के अंदर बहुत अच्छा कॉन्फिडेंस है। तो इसके बाद राजा ने उसे आशीर्वाद के रूप में यह कहते हुए कि यदि तुमने मेरी बीमारी को ख़त्म कर दिया तो तुम इस दरबार में जिसके साथ भी शादी करना चाहोगी उससे कर सकती हो। तो हेलेना तो तुम्हें पता ही है भैया वो किससे शादी करना चाहती है, किससे प्यार करती है, मैं शुरुआत में ही बता चुका हूँ, बर्ट्रम से। तो ये देखो किसका नाम लेगी, बर्ट्रम का ही नाम लेगी। हेलेना जड़ी बूटियों के माध्यम से राजा का इलाज करना आरंभ करती है और इसके बाद राजा बहुत जल्दी स्वस्थ हो जाते हैं, बहुत जल्दी ठीक होने लगते हैं, रिकवर हो जाते हैं और बिल्कुल स्वस्थ। राजा ने वादा किया तो अपने वादे के मुताबिक हेलेना को दरबार में बुलाया जाता है और उससे कहा जाता है, हेलेना तुम दरबार में से किसी को भी अपना पति चुनने के लिए स्वतंत्र हो, तुम जिसे चाहो उसे अपना पति जो है वो चुन लो। तो हेलेना किसको चुनती है? बर्ट्रम को। पहले तो बर्ट्रम हेलेना से शादी करने के लिए तैयार नहीं होता, लेकिन राजा के कहने पर, अब भाई राजा कह रहा है तब तो तुमको शादी करना ही पड़ेगी, लेकिन जब किंग ऑफ फ्रांस कहते हैं तो उनके कहने पर वह मान जाता है, दोनों की शादी कर दी जाती है। बर्ट्रम अपने दोस्त पैरोल से कहता है कि मैं हेलेना के पास सोने से बेहतर है कि इटली में जाकर युद्ध में लड़ते हुए मर जाऊं। बहुत इंपॉर्टेंट कोटेशन है, यहाँ से पूछा जाता है। कौन कहता है ये?
बर्टरम कहता है अपने दोस्त पैरोल से। कौन? बर्टरम कहता है, किससे कहता है? पैरोल से। और ये कहता है बर्टरम कि भाई हेलना के साथ सोने से बेहतर है कि मैं इटली में जाकर के युद्ध में लड़ते हुए मर जाऊं। अब ये दोनों दोस्त बर्टरम और पैरोल, दोनों दोस्त, मैं किसकी बात कर रहा हूँ? बर्टरम और पैरोल्स की बात कर रहा हूँ, इटली जाने की तैयारी करने लगते हैं। बर्टरम चाहता है कि हेलना रोजालिन लौट जाए। कौन? बर्टरम ये चाहता है कि ये जो हेलना है वो रोजा रोजालिन लौट जाए। आ, वह कहती है कि वह अपने पति की आज्ञा का पालन करेगी, लेकिन अब तो शादी हो चुकी, तो हेलना कहती है कि जैसी महाराज आज्ञा, जैसी आपकी आज्ञा, आपका तो आदेश सर माथे पर है, जैसा आदेश करोगे वैसा ही पालन करूंगी। और बेचारी ये कहती है कि मैं अपने पति की आज्ञा का पालन करूंगी। बर्टरम पेरिस छोड़ने से पहले लेफ्यू ने, ये जो एक लेफ्यू हमने क्या बताया नहीं, एक मैसेंजर होता है, बहुत बुद्धिमान होता है। लेफ्यू ने बर्टरम को पैरोल्स पर भरोसा ना करने की सलाह दी, क्योंकि पैरोल्स तो धोखेबाज है। तो ये जो लेफ्यू होता है वो बर्टरम से कहता है, यार बर्टरम मैं आपको एक सलाह देता हूँ, तुम और पैरोल्स जा तो रहे हो साथ साथ, लेकिन आप पैरोल्स पर कभी भी भरोसा मत करना। ये सलाह किसने दी है? लेफ्यू ने। किसको दी है? बर्टरम को। किस पर भरोसा नहीं करना है ये बात कही तो पैरोल्स पे। बर्टरम हेलना को अलविदा कहता है और फिर पैरोल से कहता है कि अब वह ज़िंदगी में कभी भी हेलना से नहीं मिलेगा। इसके बाद दोनों, कौन भैया दोनों, बर्टरम और पैरोल्स इटली के लिए रवाना हो गए। यानी कि अब ये कहाँ चले गए? कौन? बर्टरम, ये पैरोल और बर्टरम की तस्वीर को अभी ये रहा बर्टरम, ये दोनों भैया कहाँ चले गए? इटली चले गए। कहाँ चले गए भाई? इटली। अब ये दोनों बर्टरम और पैरोल्स इटली के शहर फ्लोरेंस पहुंचते हैं। आ, तो वहाँ के राजा इन दोनों का स्वागत करते हैं और कहते हैं कि अभी आप यात्रा की वजह से बहुत ज़्यादा थक गए होंगे। कौन? फ्लोरेंस, यानी कि तो ड्यूक ऑफ फ्लोरेंस कौन है? ये रहे ड्यूक ऑफ फ्लोरेंस। जब ये इटली पहुंचते हैं तो जो फ्लोरेंस के राजा होते हैं ड्यूक ऑफ फ्लोरेंस, इन दोनों का, किन दोनों का? बर्टरम और पैरोल्स का स्वागत करते हैं कि फ्लोरेंस की धरती पर आपका स्वागत है। फ्लोरेंस क्या है? इटली का एक शहर है। मैं फिर रिपीट कर रहा हूँ, इटली का एक शहर है जिसका नाम फ्लोरेंस है।
तो अभी आप यात और ये ये भी कहते हैं कि अभी आप यात्रा करके आए हैं तो यात्रा की वजह से थक गए होंगे, तो आप लोग आराम कर लो और कल युद्ध में भाग ले सकते हो। बर्ट्रम दो पत्र लिखता है, एक अपनी माता के लिए और एक हेलेना के लिए। बर्ट्रम कितने पत्र लिखता है? दो। यानी कि ये जो बर्ट्रम होता है वो दो पत्र लिखता है। एक पत्र किसको लिखता है भैया? अपनी माता काउंटेस ऑफ रोजालिन के लिए। और दूसरा पत्र किसको लिखता है? अपनी पत्नी जिससे शादी हुई है, किससे? हेलेना के लिए। अब देखो वो क्या लिखता है, क्योंकि अब तो ये फ्लोरेंस पहुंच चुका है। कहाँ पहुंच चुका है भैया? फ्लोरेंस पहुंच चुका है, जो कि एक इटली का शहर है। तो एक पत्र लिखता है, दो पत्र लिखे हैं, ध्यान बनाए रखना। एक पत्र किसको? अपनी माता के लिए, और दूसरा पत्र किसको? हेलेना के लिए। क्या उसमें वह कहता है कि वह हेलेना के साथ कभी भी नहीं सोना चाहता। और दूसरा पत्र जो उसने, यानी कि जो उसने अपनी माता के लिए पत्र लिखता है, उसमें वह कहता है कि वह हेलेना के साथ कभी भी सोना नहीं चाहता। दूसरा पत्र जो अपनी पत्नी हेलेना के लिए लिखता है उसमें यह लिखता है कि यदि तुम मुझे अपने पति के रूप में पाना चाहती हो तो मेरे हाथ में पहनी हुई अंगूठी तुम्हें प्राप्त करना होगी। किसकी बात कर रहे हैं? देखो सर्किल में मैंने रिंग बना रखी है। तो उन्होंने क्या करा कि मेरे हाथ में जो अंगूठी मैंने पहन रखी है, ठीक है, उसको तुम्हें प्राप्त करना होगा, पहली कंडीशन। दूसरी कंडीशन ये थी कि तुमको मेरे बच्चे की माँ बनना होगा। तो दोनों कंडीशन आपको समझ में आ गई होंगी, लेकिन ऐसा संभव नहीं है क्योंकि वह कभी भी हेलेना के साथ सोना नहीं चाहता। जब भैया हेलेना के साथ सोएगा नहीं तो वो माँ कैसे बनेंगी? तो ये कंडीशन बिल्कुल भी असंभव लग रही है। अब देखो आगे कहानी किस मोड़ पे पहुंचती है, वही बात हमको समझना है। हेलेना उस पत्र को काउंटेस को दिखाती है और जो हेलेना होती है वो इस पत्र को इनकी माँ जो काउंटेस ऑफ रोजालिन होती है उनको दिखाती है, जिसे देखने के बाद में काउंटेस को बहुत ज़्यादा गुस्सा आता है। काउंटेस अपने बेटे से परेशान है और हेलेना से कहती हैं कि वह उसे बेटी मानती हैं और बेटी ही मानती रहेंगी। काउंटेस हेलेना को अकेला छोड़ देती हैं और हेलेना आ, जो रोजालिन को छोड़ने का फैसला किया है। अब जो हेलेना है, यहाँ से थोड़ी सी कहानी समझ लीजिए। अब जो हेलेना है ये क्या करेगी, रोजालिन को छोड़ करके चली जाएगी, क्योंकि अभी तो इसके पति ने कहा कि ठीक है आप रोजालिन चले जाओ, तो वो रोजालिन आ गई। अब वो दो, दो पत्र हैं, एक माँ के लिए आया दूसरा हेलेना के लिए। हेलेना ने जब, तो ये हेलेना कहती है कि माँ मुझे एकांतवास चाहिए, इसीलिए मैं रोजालिन को अब छोड़ना चाहती हूँ।
तो फैसला कर लिया, हेलेना काउंटेस को एक पत्र वहीं पर लिख करके छोड़ देती हैं और वहाँ से चली जाती हैं। काउंटेस को हेलेना द्वारा छोड़ा गया पत्र मिलता है और उस पत्र को जब वो पढ़ती हैं तो उन्हें पता चलता है कि हेलेना सेंट जैकस के तीर्थ की तीर्थ यात्रा पर जाने के लिए निकल गई हैं। कहाँ? सेंट जैकस के तीर्थ की तीर्थ यात्रा पर। जैसे हम लोग नहीं चार धाम की यात्रा करते हैं, वैसे ही सेंट जैकस की तीर्थ यात्रा पर हेलेना जो है वो निकल गई हैं ताकि बर्ट्रम घर लौट सके, क्योंकि बर्ट्रम ने ये भी कहा था कि जब तक हेलेना घर में रहेगी तब तक मैं जो है रोजालिन कभी भी वापस नहीं आऊँगा। तो हेलेना बहुत अच्छी लड़की थी, उसने कहा माँ बेटा के साथ में मैं क्यों, यानी कि पता जब तक मैं रोजा आ, मैं काउंटेस के साथ रहूँगी तब तक उनका बेटा उनसे कभी मिलने नहीं आएगा, तो इससे अच्छा है कि मैं ही काउंटेस को छोड़ करके चली जाती हूँ, कम से कम इनका बेटा तो इनके पास आकर के रहने लगेगा, क्योंकि काउंटेस अपने बेटे से भी नाराज़ हैं। और इधर उसके तो मन में ये था कि बर्ट्रम अगर मैं यहाँ से निकल जाऊंगी तो बर्ट्रम जो है वो घर लौट सकेगा, और काउंटेस भी अपने बेटे से नाराज़ हैं, तो उसे वह पत्र लिखती हैं ताकि वह घर आ जाए। और इसके बाद वो पत्र लिख करके वहीं छोड़ करके चली जाती हैं और वो कहती हैं कि अब मैं यहाँ से चली जा रही हूँ और उनका बेटा बर्ट्रम जो है अब वो घर आ सकता है। ये कहानी थी इनकी। अब हेलेना अपनी यात्रा के दौरान, ये जो हेलेना है ना, वो जब यात्रा कर रही थी तो अपनी यात्रा के दौरान इटली के एक शहर फ्लोरेंस पहुंचती है। और भाई फ्लोरेंस में ही कौन है? बर्ट्रम भी है। अभी ध्यान रखना, फ्लोरेंस में ही कौन, वो भी दोनों लोग पहुंच चुके हैं, बर्ट्रम और पैरोल्स भी। और इत्तफाक से हेलेना भी इटली के उसी शहर फ्लोरेंस में पहुंच जाती है, जहां पर इनकी जो मुलाकात होती है वो किससे होती है? एक विधवा, एन ओल्ड विडो होती है फ्लोरेंस की, ठीक है, उनसे इनकी मुलाकात होती है। और उनकी एक बेटी है जिनका नाम डायना कैपलेट है, ठीक है। तो मैंने क्या बताया कि हेलेना जब फ्लो आ, इटली के शहर फ्लोरेंस में पहुंचती हैं तो वहाँ पर किससे मिलती हैं, आप तुरंत बताइएगा। फ्लोरेंस की एक विडो होती हैं, उनसे इनकी मुलाकात होती है। इन विडो की एक बेटी भी है। अच्छा, विडो की बेटी का क्या नाम है? डायना कैपलेट है। क्या नाम है? डायना कैपलेट। इसका मतलब ये हुआ कि जो हेलेना है उसकी इन दोनों से मुलाकात होती है कहाँ? फ्लोरेंस शहर में, जिसे हेलेना का पति बार्टरम पसंद करता है। अब यहाँ पर एक फैक्ट आपको और जानने की ज़रूरत है कि ये जो डायना कैपलेट है ये बहुत खूबसूरत है, इसको सीड्यूस करना चाहता है कौन? हेलेना का पति जिसका नाम बार्टरम है। शादी तो हो चुकी है तो पति तो बोलेंगे। तो हेलेना का पति बार्टरम जो कि इसको सीड्यूस करना चाहता है, इसके साथ सोना चाहता है, ठीक है। तो अब देखो कहानी क्या मोड़ लेती है और इसके साथ शारीरिक संबंध भी बनाना चाहता है। किसके साथ? डायना कैपुलेट के साथ में। लेकिन विधवा और उसकी बेटी डायना ऐसा नहीं करना चाहते। अब हेलेना एक योजना बनाती है। यहाँ पर जो हेलेना होती है वो एक योजना बनाती है कि वह विधवा और उसकी बेटी डायना से कहती है, कौन? हेलेना, ये रहा, ये रही हेलेना, ये योजना बनाती है और ये कहती है किससे? विधवा और उसकी बेटी से कहती है कि जब अगली बार बर्ट्रम तुम पर, तुमको लुभाने की कोशिश करेगा, कौन? बर्ट्रम अगर तुम्हें लुभाने की कोशिश करेगा तो मैं तुम्हारे स्थान पर जाकर वहाँ बैठ जाऊंगी, यानी कि उस सेज पर, उस बिस्तर पर मैं रात को तुम्हारे जगह पर सोने के लिए चला जा, चली जाऊंगी। हेलेना ऐसा ही करती है। रात के अंधेरे में जब बर्ट्रम जो होता है वो क्या समझता है, हेलेना को डायना समझ करके लुभाने की कोशिश करता है। उसे लगता है कि ये डायना है, वास्तविकता में वो डायना नहीं होती। कौन होती है? इसी की पत्नी हेलेना होती है, ठीक है। लेकिन बर्ट्रम क्या समझ रहा है कि ये डायना है और डायना समझ करके इसको लुभाने की कोशिश करता है। तो हेलेना बर्ट्रम की सारी शर्तों को मान लेती है। ये जो हेलेना होती है वो बर्ट्रम की सारी शर्तें मान लेती है, लेकिन उससे पहले वह कहती है कि तुम्हें मुझे अपनी अंगूठी मेरी अंगूठी के साथ बदलनी होगी, यानी कि मेरी उंगली में जो रिंग डली हुई है वो रिंग तुम्हें अपनी उंगली में डालनी होगी और आपकी उंगली में जो फिंगर में रिंग है और वो रिंग मुझे देना पड़ेगी। इसका मतलब यहाँ पर इन लोगों ने उसी रात रिंग भी एक्सचेंज कर ली। अच्छा, पिछले कहानी में हम बता चुके हैं कि भैया दो कंडीशन रखती है। बर्ट्रम ने कहा कि मैं तुम्हें उस दिन अपनी पत्नी स्वीकार कर लूँगा जिस दिन मेरे हाथ की अंगूठी तुम्हारे हाथ में पहुंच जाएगी और तुम मेरी आ, और तुम जो है मेरे बच्चे की माँ बन जाओगी। तो देखो आज की रात वो दोनों कंडीशन फुलफिल होने जा रही हैं, ध्यान से समझना, क्योंकि डायना के स्थान पर कौन आया है? बर्ट्रम के साथ आ, उसी की पत्नी जिसका नाम हेलेना है वो आई है। और वो समझ किसको रहा है? डायना को। डायना को समझ करके वो उसकी सारी कंडीशन मानता चला जा रहा है और उसके हाथ की जो अंगूठी होती है उसको भी एक्सचेंज कर लेता है। और उस रात ये लोग शारीरिक संबंध भी बनाते हैं, जिससे जो है आगे चल करके जो हेलेना होती है वो प्रेग्नेंट हो जाती है। चलो देखते हैं कहानी कहाँ पर पहुँच जाती है। और बर्ट्रम अपनी अंगूठी उसको दे देता है, उसकी अंगूठी खुद पहन लेता है। अब बर्ट्रम हेलेना उसके साथ सारी रात अपना समय व्यतीत करता है, जिसके बाद बर्ट्रम के द्वारा दी गई सारी शर्तें पूरी हो जाती हैं। हेलेना के पास वो अंगूठी आ जाती है और वह प्रेग्नेंट भी हो जाती है। अब फ्रांस में अचानक एक अफवाह फैलने लगी। तब तक क्या हुआ, इधर फ्रांस में एक अचानक अफवाह फैलने लगी। इधर देखो ये रहा फ्रांस। हाँ, तब तक फ्रांस के राजा हैं, तो फ्रांस में अचानक एक अफवाह फैलने लगती है कि हेलेना की उसकी तीर्थ यात्रा के दौरान जो भी सेंट जैकस के तीर्थ यात्रा पर गई थी उसी के दौरान उसकी मृत्यु हो गई। ये बात फ्रांस के राजा को पता चलती है तो उन्हें बहुत दुख होता है। वह काउंटेस से मिलने के लिए रोजालिन चले जाते हैं और ये तुरंत किंग ऑफ फ्रांस कहाँ रोजालिन चले जाते हैं काउंटेस से मिलने के लिए, और जाकर काउंटेस को बताते हैं कि जब यह बात काउंटेस को पता चलती है, यानी कि वही मृत्यु वाली बात काउंटेस को शेयर करते हैं, तो जब काउंटेस को ये बात पता लगती है तो वो भी बहुत ज़्यादा दुखी होती हैं। दूसरी तरफ हेलेना अपने साथ वही विधवा जिसको हमने तुम्हें बताया था, जो ओल्ड विडो, विडो थी फ्लोरेंस की, वो और ये डायना कैपलेट, यानी कि विधवा और उसकी बेटी डायना को लेकर फ्रांस पहुंचती हैं। जैसे ही वे फ्रांस पहुंचती हैं तो उन्हें पता चलता है कि यहाँ जो फ्रांस के राजा थे वो तो रोजालिन गए हुए हैं काउंटेस से मिलने के लिए। तो अब वे सभी लोग रोजालिन के लिए निकल पड़ते हैं। कौन? ये तीनों लोग, ओल्ड विडो, डायना कैपलेट और हेलेना। बर्ट्रम भी अब रोजालिन के आने के लिए निकल पड़ता है। उधर बर्ट्रम को पता लगता है कि रोजालिन सॉरी हेलेना रोजालिन में नहीं रहती है, तो वो भी अपनी माँ से मिलने के लिए रोजालिन के लिए निकल पड़ता है। रोजालिन में अब फ्रांस के राजा काउंटेस को डांटते हैं, साथ ही उनके बेटे बर्ट्रम को भी डांटते हैं कि तुम लोगों की वजह से एक अच्छी लड़की अपनी जान गवा गवा दी। अब फ्रांस के राजा बर्ट्रम को लैफू की बेटी के साथ शादी करने के लिए कहते हैं। अब जो फ्रांस के राजा होते हैं, ठीक है, तो वो कहते हैं कि अब तुमको जो शादी करना होगी वो किसके साथ, लैफू की बेटी जो है उसके साथ आपको शादी करना होगी। किसकी बेटी? लैफू की बेटी। <clears throat> लेकिन लैफू इस बात पर विश्वास नहीं करता कि बर्ट्रम उसकी बेटी को धोखा नहीं देगा, इसलिए वह सबूत के रूप में बर्ट्रम की अंगूठी को मांगता है। लेकिन जब बर्ट्रम की निगाह उस अंगूठी पर पड़ती है तो वो कहता है कि उसने ये अंगूठी तो हेलेना को दी थी भाई, क्योंकि अंगूठी चेंज हो चुकी है, तो उसे लगता है यार ये अंगूठी तो मैंने हेलेना के हाथों में पहनाई थी, मेरे हाथों में कैसे आ गई।
तो वह आ, सभी लोग वहाँ पर जितने भी लोग खड़े होते हैं वो सभी सोचने लगते हैं कि ये अंगूठी बर्ट्रम के पास कैसे आई, और सभी को ये संदेह होने लगता है कि बर्ट्रम ने ही हेलना का कत्ल किया है। लेकिन विधवा की बेटी तभी जो विधवा होती है यानी कि ये ओल्ड विडो होती है फ्लोरेंस की, उसकी बेटी वहाँ पर आती है और कहती है कि अंगूठी मैंने बर्ट्रम को दी। किसने? अंगूठी मैंने जो है वो बर्ट्रम को दी। फ्रांस का राजा डायना से पूछता है कि ये अंगूठी तुम्हें कहाँ से मिली? जो फ्रांस के राजा होते हैं वो तुरंत कहते हैं कि तुम्हारे पास ये अंगूठी कहाँ से आई? इसका जवाब डायना के पास नहीं है। तो फ्रांस के राजा बर्ट्रम और डायना दोनों को अपने सिपाहियों से गिरफ्तार करवा देते हैं। यानी कि बर्ट्रम और जो डायना होती है उन दोनों को गिरफ्तार करवा देते हैं। कौन? फ्रांस के राजा। <clears throat> अब जब कहानी बहुत ज़्यादा गंभीर हो जाती है, ठीक है, तब जो है तुरंत हेलना निकल करके आती है और वो सारी सच्चाई बता कि किस तरह से उसने बार्ट्रम को अंगूठी प्राप्त की, यानी कि बार्ट्रम की उंगली की अंगूठी मेरे में कैसे आई और मेरी अंगूठी उसके पास कैसे गई और मैं इनके बच्चे की माँ कैसे बनी, ये सारा बकाया, ये सारी बातचीत, ये सारी घटना जो है वो सबके सामने रिवील कर देती है, सबके सामने बता देती है। हेलना उसके बच्चे की माँ बनने वाली है। ये सब जानने के बाद बर्ट्रम हेलना को अपनी बीवी के रूप में, अपनी वाइफ के रूप में, पत्नी के रूप में, अर्धांगिनी के रूप में स्वीकार कर लेती है, कर लेता है। फ्रांस के राजा विधवा की बेटी डायना से बहुत खुश होते हैं, जो विधवा की बेटी है जिसका नाम हम पहले ही बता चुके हैं क्या है, डायना कैपुलेट है। इससे बहुत ज़्यादा हैप्पी होते हैं, खुश होते हैं और कहते हैं कि तुम दरबार में जिस किसी से भी शादी करना चाहो मैं तुम्हारी शादी उसके साथ करवा दूंगा। इसी के साथ ये कहानी खुशी-खुशी समाप्त हो जाती है, हैप्पी एंडिंग होती है। और इसमें कुछ लवाचे कैरेक्टर होता है, मैं पहले ही सारी चीज़ें आपको वैसे क्लियर करके बता ही चुका हूँ कि ये जो लवाचे एक क्लाउन दिखाया जाता है इनके घर में, तो ये एक क्लाउन है, इसकी तस्वीर ध्यान बनाए रखना। अगर आपको कभी ओके वालेंटा के बारे में, तो ये एक घोस्ट कैरेक्टर दिखाई जाती है। कौन होती है? घोस्ट कैरेक्टर होती है। मैरियाना की बात करें तो ये मैरियाना कौन होती है? ये पड़ोसिन दिखाई जाती है और जो विडो होती है उसकी दोस्त दिखाई जाती है। कौन? मैरियाना। स्टेवार्ड के बारे में तो आप लोग जानते ही हो भैया, ये स्टेवार्ड कौन है? तो स्टेवार्ड जो होता है वो serving the countess at Rosalind, Rosalind में उसकी सेवा करने वाला वो स्टेवार्ड ही होता है। ठीक है, तो ये कहानी थी पूरी साथियों किसकी, All's well that ends well. तो ये कहानी अगर आपको अच्छी लगी हो तो अपने दोस्त के बीच में इसको शेयर कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि पूरा TGT का कोर्स मैं इसी पर कराने वाला हूँ। और इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैं आपको अपने टेलीग्राम चैनल का लिंक भी दे दूँगा और वहाँ पर आपको सारी अपडेट्स, पीडीएफ और वीडियोस का लिंक समय-समय पर मिलता रहेगा। ठीक है, तो आज के लिए इतना ही साथियों। जय हिंद, जय भारत।